Welcome everyone, आज हम बात करने वाले हैं क्वाड्रेटिक इक्वेशन के नेचर ofRoots के बारे में। जैसा कि हमें पता है कि क्वाड्रेटिक इक्वेशन जो होता है उसका स्टैंडर्ड फॉर्म ये होता है a x square plus b x plus c equals to zero, जहाँ पे a not equal to zero होता है। और हमें ये भी पता है, मैंने पिछले वीडियो में भी आपको बताया है कि जो डिस्क्रिमिनेंट होता है क्वाड्रेटिक इक्वेशन का वो क्या होता है, b square minus four a c. ठीक है, तो इसी डिस्क्रिमिनेंट के ज़रिया से हम इस क्वाड्रेटिक इक्वेशन के रूट्स यानी x के वैल्यूज़ के बारे में पता कर सकते हैं कि उसका नेचर क्या होगा, यानी वो किस तरह का होगा। ठीक है, तो वो क्या है यहाँ पे आप देखें, ये है कि two roots of the quadratic equation one, ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन वन है, इसका दोनों रूट जो है विल बी, ये होगा number one real and equal. Quadratic equation one का दोनों रूट रियल होगा और इक्वल होगा, यानी बराबर होगा, सेम होगा, इफ अगर b square minus four a c equals to zero होता है। अगर b square minus four a c का जो वैल्यू आएगा अगर वो ज़ीरो हो जाता है तो हम कहेंगे कि इस क्वाड्रेटिक इक्वेशन का दोनों रूट जो है वो रियल है और इक्वल होगा। ठीक है, रियल तो होगा, इक्वल भी होगा। इसको आप एग्जाम्पल से समझे कि जो x का वैल्यू आएगा यानी जो रूट आएगा वो दोनों इक्वल हो जाएगा, यानी दोनों सेम वैल्यू होगा। यानी वो इस तरह हो सकता है कि x का एक वैल्यू वन आया तो दूसरा वैल्यू भी वन आई। ऐसा हो सकता है कि दोनों नेगेटिव वैल्यू सेम आए, हो सकता है कि एक माइनस टू आए तो दूसरा भी माइनस टू आए, यानी दोनों इक्वल होगा, दोनों सेम होगा। ठीक है, ये कब होगा, जब b square minus four a c equals to zero होगा। अब बात है नंबर टू पे, दोनों रूट रियल एंड अनइक्वल होगा अगर b square minus four a c greater than zero होता है। अगर b square minus four a c का वैल्यू हमें ज़ीरो से बड़ा मिलता है, ज़ीरो से बड़ा का मतलब क्या, ज़ीरो से बड़ा का मतलब ये कि हमें कोई पॉजिटिव नंबर मिलेगा, ठीक है, प्लस वाला नंबर मिलेगा, तब हम कहेंगे कि उसका दोनों रूट क्वाड्रेटिक इक्वेशन का रियल होगा और अनइक्वल होगा, यानी जो x का वैल्यू आएगा दोनों वैल्यू वो सेम नहीं होगा। जैसे x का एक वैल्यू मान लीजिए वन आता है तो दूसरा वैल्यू टू आ गया, जो सेम नहीं है। इसी तरह मतलब जब दोनों वैल्यू आएगा वो दोनों इक्वल नहीं होगा। ये कब होगा, जब b square minus four a c zero से बड़ा होगा। ठीक है, और तीसरा है कि नो रियल रूट, कोई भी रियल रूट नहीं होगा अगर if b square minus four a c less than zero. अगर b square minus four a c हम यहाँ से निकालते हैं यानी डिस्क्रिमिनेंट का वैल्यू, और वो हम देखते हैं कि ज़ीरो से छोटा हो रहा है। ज़ीरो से छोटा होने का मतलब क्या, कोई नेगेटिव नंबर आ जाएगा, यानी माइनस वाला नंबर आएगा, तब हम कहेंगे कि इस क्वाड्रेटिक इक्वेशन का जो रूट है कोई भी रूट रियल रूट नहीं है, नो रियल रूट। तो इसी को हम कहते हैं nature ofRoots, यानी रूट जो है वो किस तरह का होगा, बराबर होगा या बराबर नहीं होगा, रियल होगा या रियल नहीं होगा। ओके, तो अब इसी बेसिस पे जो है हम स्टूडेंट अब एक्सरसाइज 1.5 स्टार्ट करने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। लेट अस वर्कआउट 1.5। पहला क्वेश्चन देखिए आप, let us write the nature of two roots of the following quadratic equation. यहाँ पे कुछ क्वाड्रेटिक इक्वेशन दिया गया है और ये कहा गया है कि राइट यानी लिखें nature of two roots, यानी इस क्वाड्रेटिक इक्वेशन का जो दोनों रूट होगा उसका नेचर कैसा होगा। तो नेचर कैसा होगा यानी हमें पता करना है कि वो दोनों रूट रियल होगा या नहीं होगा, इक्वल होगा या नहीं होगा। तो ये हम कैसे पता कर सकते हैं, ये हम पता कर सकते हैं उसके डिस्क्रिमिनेंट यानी b square minus four a c के वैल्यू को मालूम करके। ठीक है, तो ये रहा क्वेश्चन नंबर वन का वन, ये इक्वेशन है क्वाड्रेटिक इक्वेशन, इसका एक नाम दे दे वन। फिर हम इसे क्या करेंगे, कंपेयर करेंगे। Comparing quadratic equation one, comparing quadratic equation one with a x square plus b x plus c equals to zero, we get a के जगह में कितना है यहाँ पे टू है, तो ए इक्वल्स टू टू मिला हमें। बी के जगह में कितना है यहाँ पे सेवन है, सेवन प्लस है इसलिए प्लस नहीं लिखे। सी के जगह में कितना है यहाँ पे प्लस थ्री है, सी इक्वल्स टू थ्री, ये हमें मिला। फिर हम क्या करेंगे, डिस्क्रिमिनेंट, द डिस्क्रिमिनेंट, डिस्क्रिमिनेंट यानी कितना b square minus four a c, इसको निकालेंगे और चेक करेंगे इसका वैल्यू क्या आता है। पुट कर दे इसका वैल्यू, बी के जगह में कितना पुट करना है सेवन, सेवन का स्क्वायर हो जाएगा, यहाँ पे स्क्वायर है, माइनस फोर इंटू ए के जगह में टू और सी के जगह में थ्री। सेवन का स्क्वायर कितना होगा फोर्टी नाइन, साथ ही साथ ही उनचास माइनस चार इंटू दो इंटू तीन, चार दूना आठ, आठ तिया चौबीस। ठीक है, उनचास से चौबीस घटा लें कितना आएगा पच्चीस। तो ये किसका वैल्यू हुआ, b square minus four a c का वैल्यू यानी डिस्क्रिमिनेंट का वैल्यू। तो ये पच्चीस जीरो से बड़ा है, तो जब b square minus four a c का वैल्यू ज़ीरो से बड़ा आ गया तो हम क्या कहेंगे, जो रूट्स है B square minus four A C का वैल्यू ज़ीरो से जब बड़ा हो तो हम क्या कहेंगे, roots are real and unequal. इस क्वाड्रेटिक इक्वेशन के रूट है वो रियल होगा और अनइक्वल होगा, रियल होगा और बराबर नहीं होगा, ठीक है। इसलिए हम क्या लिखेंगे, इसलिए the roots of the quadratic equation 1 are real and unequal. बस हमें इतना ही चेक करना था कि रूट का नेचर क्या है, तो रूट है रियल और अनइक्वल, ठीक है। इसी तरह नेक्स्ट क्वेश्चन बनाएंगे हम। 1 का 2, three x square minus two root six x plus two equals to zero. तो ये रहा, इसका भी हम क्या देंगे, एक नाम दे देंगे इक्वेशन 1, ठीक है। लिखने का काम इसी तरह आप कर लेंगे। Comparing quadratic equation 1 with x square plus b x plus c equals to zero we get. इस तरह लिखने वाला काम आप खुद से कर लें, मैं जस्ट ए बी और सी का वैल्यू यहाँ से लिख रहा हूँ, ठीक है। ए का वैल्यू क्या आएगा, 3 होगा यहाँ पे, बी इक्वल्स टू कितना आएगा, ये minus two root six, x के साथ देखिए कितना इंटू है, माइनस टू रूट सिक्स, ये बी का वैल्यू हुआ माइनस टू रूट सिक्स, और सी कॉमा सी का वैल्यू कितना होगा, प्लस टू, ठीक है। फिर इसी तरह से हम डिस्क्रिमिनेंट जैसे यहाँ निकाले उसी तरह डिस्क्रिमिनेंट निकालेंगे। मैं शॉर्ट में डिस्क्रिमिनेंट को डी लिख रहा हूँ, ठीक है, आप पूरा लिख लें, D equal to B square minus four A C. इसका वैल्यू आप पुट करें, बी के जगह में कितना पुट करना है, minus two root six, minus two root six, इसका फिर क्या है, स्क्वायर है, तो माइनस है इसलिए ब्रैकेट यूज़ करेंगे, स्क्वायर, फिर माइनस फोर इंटू ए के जगह में थ्री इंटू सी के जगह में टू। अब यहाँ देखिए माइनस का स्क्वायर तो प्लस हो जाएगा, दो का स्क्वायर कितना होगा, चार, यहाँ इंटू है, इंटू रूट सिक्स का स्क्वायर, जब भी रूट का स्क्वायर होता है तो रूट हट जाता है, ठीक है, सिर्फ अंदर में जो नंबर होगा वो होगा, तो रूट सिक्स का स्क्वायर जो होगा वो कितना होगा, सिर्फ सिक्स होगा, ठीक है। इसी तरह मान लीजिए अगर हम कहें कि रूट फाइव का स्क्वायर कितना होगा, तो आप कहेंगे सिर्फ फाइव होगा। रूट थ्री का स्क्वायर कितना होगा, सिर्फ थ्री होगा, ठीक है। तो ये फोर इंटू सिक्स होगा, माइनस यहाँ पे इंटू कर ले, चार तिया बारह, बारह दूने चौबीस, ये कितना हो गया, चार छक चौबीस, चौबीस माइनस चौबीस कितना आ गया, चौबीस से चौबीस घटाएंगे तो ज़ीरो आ गया, यानी डिस्क्रिमिनेंट जो है B square minus four A C का वैल्यू कितना आ गया, ज़ीरो आ गया। तो जब डिस्क्रिमिनेंट ज़ीरो हो जाता है तो क्या कहते हैं हम, दोनों रूट, जब B square minus four A C equals to zero हो जाए तो हम क्या कहेंगे, two roots are real and equal, दोनों रूट रियल होगा और इक्वल होगा, ठीक है। तो हम क्या लिखेंगे यहाँ पे, इसलिए The roots of the quadratic equation 1 are real and equal. Okay, the two roots are real and real and equal. ठीक है, इसके बाद क्वेश्चन नंबर थ्री जो है two x square minus seven x plus nine, ये स्टूडेंट्स आप खुद ही चेक करें, ठीक है। और इसको आप चेक करके देखेंगे कि इसका जो रूट, इसका जो वैल्यू आएगा b square minus four a c का, वो नेगेटिव नंबर आएगा। तो जब नेगेटिव नंबर आएगा यानी माइनस नंबर आएगा तो फिर हम वहाँ लेस देन ज़ीरो होगा, माइनस नंबर आएगा, तो वहाँ से हम क्या कहेंगे कि इसका नो रियल रूट, इस इक्वेशन का कोई भी रियल रूट नहीं होगा, ठीक है। अभी मैं आपको क्वेश्चन नंबर फोर बनाकर दिखाता हूँ। ये रहा इक्वेशन फोर। तो यहाँ भी हम उसी तरह कंपेयर जब करेंगे तो यहाँ पे हमको ए का वैल्यू क्या मिलेगा, एक्स स्क्वायर के साथ कितना इंटू है टू बाई फाइव, ये हो जाएगा ए का वैल्यू। बी के साथ कितना इंटू है, सॉरी एक्स के साथ कितना इंटू है, माइनस टू बाई थ्री है, ये हो जाएगा हमारा बी का वैल्यू। तो ये कितना होगा minus two by three, minus two by three. और सी मतलब कितना होगा, ये लास्ट वाला प्लस वन यानी वन, ठीक है। तो यहाँ से हम क्या करेंगे, इसलिए डिस्क्रिमिनेंट का वैल्यू निकालेंगे, b square minus four a c. B मतलब कितना पुट करेंगे, minus two by three, minus इसलिए ब्रैकेट यूज़ करेंगे, माइनस, फिर उसके बाद माइनस फोर इंटू ए के जगह में two by five into c के जगह में वन। यहाँ पे देखिए आप कितना वैल्यू आ रहा है, माइनस का स्क्वायर प्लस हो जाएगा, दो का स्क्वायर चार बटा नीचे तीन का स्क्वायर कितना होगा नाइन, और ये आप इंटू कर लें four into two by five into one, तो ये क्या होगा, ये ऊपर ऊपर इंटू कर ले पहले, ये ऊपर ऊपर इंटू होगा, चार दूना आठ, आठ एकम आठ, ये माइनस होगा आठ और नीचे बटा पाँच हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद आप यहाँ पे एलसीएम लेंगे, बटा है दोनों इसलिए एलसीएम लेंगे, नौ और पाँच का एलसीएम क्या आएगा, ये एक दूसरे से नहीं कटता इसलिए इंटू कर देंगे तो एलसीएम हो जाएगा, नौ पचे पैंतालीस, नौ से पैंतालीस को आप डिवाइड करें, नौ पचे पैंतालीस होगा पाँच, पाँच से चार को इंटू कर देंगे, पाँच चौके बीस माइनस पाँच से पैंतालीस को डिवाइड करें, पाँच नवा पैंतालीस, नौ नाइन आएगा, नाइन से एट को इंटू कर दे, नौ अट्ठे बहत्तर, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख लें, हम इस तरह बनाते हैं, बीस माइनस बहत्तर प्लस ट्वेंटी है माइनस बहत्तर है, ठीक है, तो यहाँ से माइनस प्लस से माइनस से घटाव होगा, सब्सट्रैक्ट होगा, बहत्तर से बीस घटाए कितना होगा, फिफ्टी टू, और बहत्तर यहाँ बड़ा है इसलिए माइनस साइन होगा, नीचे में कितना होगा, पैंतालीस, फोर्टी फाइव, ये कटेगा नहीं। और तो यहाँ देखिए कौन सा वैल्यू आ रहा है, माइनस वैल्यू आ रहा है ना, माइनस नंबर आ रहा है, तो माइनस आया मतलब ये ज़ीरो से छोटा होगा, लेस देन ज़ीरो होगा। तो b square minus four A c का वैल्यू क्या आ गया, नेगेटिव आ गया, ज़ीरो से छोटा आ गया। तो हम क्या बोलेंगे, इसका जो दोनों रूट है इक्वेशन का, दोनों रूट क्या होगा, ये कोई भी रियल रूट नहीं होगा। इक्वेशन वन नाम दे दें, इसलिए quadratic equation one has no real roots. Okay, जब भी नेगेटिव वैल्यू आएगा b square minus four A c क्या, तो हम क्या कहेंगे कि इसका कोई भी रियल रूट नहीं होगा। उम्मीद आपको अच्छी तरह समझ में आया होगा। इसके बाद आइए देखिए क्वेश्चन नंबर टू को। क्या है सवाल, by calculating let us write the value या values of k for which each of the following quadratic equations has real and equal roots. तो यहाँ पे ये कहा गया है कि हमें के का वैल्यू मालूम करना है जिसके लिए जो क्वाड्रेटिक इक्वेशन यहाँ पे दिया गया है, जो भी क्वाड्रेटिक इक्वेशन उसका जो रूट है वो रियल होगा और इक्वल रूट होगा, रियल होगा और इक्वल होगा। ठीक है, तो हमें पता है रियल और इक्वल रूट कब होता है, जब डिस्क्रिमिनेंट यानी b square minus four A c वो ज़ीरो होता है। ठीक है, तो हम b square minus four A c equal to zero करेंगे और फिर वहाँ से हमें के का वैल्यू मिलेगा। ठीक है, तो देखिए यहाँ पे ये रहा पहला इक्वेशन, यहाँ पे इस, इसका एक नाम दे दे इक्वेशन वन। इसको भी हम क्या करेंगे, पहले कंपेयर करेंगे। कंपेयरिंग यानी मुवाजना करना है, मैचिंग करना है। Comparing quadratic equation one with a x square plus b x plus c equals to zero, we get. इससे हमको कंपेयर करेंगे तो हमें क्या मिलेगा, ए इक्वल्स टू कितना मिलेगा, forty nine, b equals to कितना मिलेगा, प्लस के। देखिए यहाँ एक्स के साथ जो इंटू होगा वो होगा बी, तो यहाँ कितना है एक्स के साथ इंटू प्लस के है, वो हो गया बी का वैल्यू प्लस के, तो प्लस लिखने की ज़रूरत नहीं है। और सी इक्वल्स टू कितना होगा, लास्ट में जो नंबर है प्लस वन यानी वन। ठीक है, उसके बाद हम लिखेंगे कि यह कहा गया है कि इसका रियल और इक्वल रूट होगा। ठीक है, चूँकि यानी since quadratic equation one has real and equal roots, इसलिए चूँकि इसका रियल और इक्वल रूट है ये सवाल में कह दिया गया है, इसलिए हम क्या लिख सकते हैं, इसलिए डिस्क्रिमिनेंट, डिस्क्रिमिनेंट इक्वल्स टू ज़ीरो होगा, डिस्क्रिमिनेंट ज़ीरो होगा यानी b square minus four a c equals to zero होगा। ये होगा। अब हम क्या करेंगे, जस्ट यहाँ पे वैल्यू पुट कर देंगे। बी के जगह कितना पुट करेंगे, के, तो यहाँ पे हो जाएगा के का स्क्वायर हो जाएगा, फिर माइनस फोर इंटू ए के जगह में कितना पुट करेंगे, फोर्टी नाइन इंटू सी के जगह में कितना पुट करेंगे, वन इक्वल्स टू ज़ीरो, और के स्क्वायर माइनस सबको इंटू कर दे, four into forty nine into one, चार एकम चार, और फिर चार से फोर्टी नाइन को आप इंटू कर दें, तो चार से फोर्टी नाइन को इंटू करेंगे कितना होगा, एक सौ छियानवे इक्वल्स टू ज़ीरो। और फिर देखिए यहाँ से हमें के निकालना है तो के इसको हम नंबर को राइट साइड में कर देंगे, यहाँ पे क्या होगा के स्क्वायर, ये माइनस एक सौ छियानवे राइट साइड में जाएगा प्लस एक सौ छियानवे होगा, इक्वल्स टू के राइट साइड में प्लस एक सौ छियानवे। फिर हमें पता है हम जब क्वाड्रेटिक इक्वेशन को सॉल्व किए थे एक्स का वैल्यू निकालते थे जहाँ पे एक्स स्क्वायर होता था, तो यहाँ पे के का वैल्यू मालूम करना है तो हमें एक्स स्क्वायर को हटाना पड़ेगा। यहाँ से अगर स्क्वायर हटेगा तो क्या होगा, राइट साइड में जो कुछ होगा इसके ऊपर रूट चढ़ेगा, तो इसके ऊपर रूट चढ़ेगा एक सौ छियानवे के ऊपर, और यहाँ पे क्या होगा प्लस माइनस, ठीक है ना। और के का वैल्यू क्या आएगा प्लस माइनस एक सौ छियानवे का आप रूट निकालें, एक सौ छियानवे का आप रूट निकालेंगे तो ये होगा चौदह, चौदह का स्क्वायर होता है एक सौ छियानवे, चौदह को चौदह से इंटू करेंगे तो एक सौ छियानवे होगा। तो के का वैल्यू क्या आया प्लस माइनस फोर्टीन, ठीक है, ये हो गया आंसर। इसी तरह हमें बाकी मैथ को भी बनाना है। क्वेश्चन नंबर टू का टू देखिए, three x square minus five x plus two k equals to zero, ये रहा इक्वेशन। आपको जस्ट उसी तरह लिखना जिस तरह मैंने यहाँ पे लिखा था, comparing quadratic equation one with a x square plus b x plus c equals to zero we get, इसी तरह हम लिखेंगे और ए बी सी का वैल्यू यहाँ पे मैं डायरेक्ट लिख रहा हूँ। ओके, आप एक बार लिख लेंगे अपने कॉपी में। तो ए का वैल्यू क्या आएगा यहाँ पे थ्री आएगा, थ्री। बी का वैल्यू क्या आएगा, एक्स के साथ कितना इंटू माइनस फाइव, ये हो गया बी का वैल्यू। सी का वैल्यू कितना आएगा, ये लास्ट में जो कुछ होता है ये सी होता है, तो देखिए यहाँ कितना लिखा हुआ है प्लस टू के, ये सी के, ये सी का वैल्यू है, तो प्लस टू के, प्लस लिखने की जरूरत नहीं, सिर्फ सी का वैल्यू क्या आएगा टू के। फिर इसी तरह से हम लिखेंगे जैसे यहाँ पे मैंने लिखा, चूँकि quadratic equation one has real and equal roots, इसी तरह आप लिखेंगे। मैं जस्ट इसी तरह लिखना आपको डिस्क्रिमिनेंट इक्वल टू ज़ीरो, मैं जस्ट यहाँ से लिख दे रहा हूँ b square minus four a c equals to zero से, ठीक है।
B square minus four A C equals to zero. यहाँ जितना भी इक्वेशन है सब में b square minus four A C equals to zero है, ठीक है। बी के जगह कितना पुट करेंगे, माइनस फाइव, इसका स्क्वायर होगा, फिर माइनस फोर इंटू ए के जगह में कितना पुट करेंगे, थ्री इंटू सी के जगह में टू के इक्वल्स टू ज़ीरो। और माइनस फाइव का स्क्वायर कितना होगा, माइनस का प्लस हो जाएगा, पाँच का स्क्वायर पच्चीस होगा, पाँच पच्चीस पच्चीस, फिर माइनस इन सबको इंटू कर दे, चार तिया बारह, बारह दूनी चौबीस के, चौबीस के इक्वल्स टू ज़ीरो। और के निकालना इसलिए माइनस चौबीस को हम लेफ्ट साइड में रहने देंगे, माइनस चौबीस के, और प्लस पच्चीस को इक्वल टू के राइट साइड में कर देंगे, प्लस से माइनस हो जाएगा, माइनस पच्चीस, दोनों तरफ माइनस कैंसिल हो जाएगा। के का वैल्यू कितना आएगा, के के साथ यहाँ ट्वेंटी फोर इंटू है, ट्वेंटी फोर राइट साइड में जाएगा, पच्चीस के नीचे आ जाएगा, डिवाइड हो जाएगा। तो ये हो गया के का वैल्यू पच्चीस बटा चौबीस, ये हो गया आंसर। इसके बाद स्टूडेंट्स क्वेश्चन नंबर थ्री और फोर आप अपने से खुद से ट्राई करें, ये जस्ट एकदम टू के तरह है, बिल्कुल आसान, जैसे आपने क्वेश्चन नंबर टू में बनाया एकदम उसी तरह बनेगा, उसी तरह बनेगा, बिल्कुल आसानी से आपको के का वैल्यू मिल जाएगा, ठीक है। मैं क्वेश्चन नंबर फाइव को बनाकर दिखाता हूँ। क्वेश्चन नंबर फाइव जो है ये थोड़ा बड़ा है, इसको आपको अच्छी तरह समझना है, ठीक है। आपको लिखना उसी तरह से, मैं जस्ट यहाँ ए बी सी का वैल्यू यहाँ पे लिख रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ से अब जब हम कंपेयर करेंगे तो यहाँ ए का वैल्यू क्या आएगा, एक्स स्क्वायर के साथ क्या इंटू है वो होता है ए, तो यहाँ पे कितना है, कौन, कौन सा नंबर है, कुछ लिखा हुआ नहीं मतलब वन है, तो वो हो जाएगा ए का वैल्यू, तो ए मतलब कितना होगा वन। बी मतलब क्या है, बी मतलब एक्स के साथ क्या इंटू है वो होगा बी का वैल्यू, तो एक्स के साथ यहाँ पे इतना बड़ा सा इंटू है, minus two into five plus two के, ये जो पूरा ये पूरा बी है, ठीक है। एक्स के साथ जो इंटू होता है वो बी होता है, तो बी का वैल्यू कितना आएगा, माइनस टू इंटू ये पूरा फाइव प्लस टू की, इतना बड़ा बी का वैल्यू है। और सी इक्वल्स टू कितना होगा, जो लास्ट में जो कुछ है ये सी का वैल्यू होगा, ठीक है, प्लस थ्री इंटू ये वाला, ये हो गया सी का वैल्यू, तो प्लस लिखना नहीं है हमें, three into seven plus ten के, ये हो गया ए बी और सी का वैल्यू। फिर उसी तरह में करना डिस्क्रिमिनेंट जीरो होगा, यानी b square minus four A C zero हो जाएगा, ठीक है, b square minus four A C equals to zero होगा। और अब हम वैल्यू पुट करेंगे, बी के जगह में क्या पुट करना है, इतना बड़ा माइनस टू इंटू ये वाला minus two into five plus two के, ये बी का वैल्यू है, इसका भी स्क्वायर करना है तो इतना बड़ा है तो आप सेकंड ब्रैकेट इस्तेमाल कर लें, क्योंकि पहले से फर्स्ट ब्रैकेट है इसलिए सेकंड ब्रैकेट इस्तेमाल करें, इसका स्क्वायर, फिर माइनस फोर इंटू ए की जगह में वन पुट करेंगे, इंटू सी के जगह में ये पुट करना है, three into seven plus ten के, और ये इक्वल्स टू हो जाएगा ज़ीरो। ओके, इसके बाद यहाँ पे आप स्क्वायर को, यहाँ पे होल स्क्वायर है तो इस ब्रैकेट को खोलें तो माइनस का स्क्वायर प्लस हो जाएगा, दो का स्क्वायर कितना होगा चार, और ये जो ब्रैकेट है उसका स्क्वायर उसका होल स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है, फाइव प्लस टू के का होल स्क्वायर हो जाएगा। फिर माइनस इसको इंटू कर लिया आप, चार दिया चार एकम चार, चार दिया बारह, और उसके साथ इसको लिखें आप seven plus ten k equals to zero. यहाँ से हमें के का वैल्यू निकालना है, ठीक है। यहाँ पे आप देख ले ये ब्रैकेट है, स्क्वायर है, होल स्क्वायर, इससे पहले फोर है, इंटू है, यहाँ पर भी देखिए ब्रैकेट से पहले बारह इंटू है, तो इन दोनों से क्या होगा चार कॉमन आ जाएगा, ठीक है ना। तो चार कॉमन निकालें तो इजी हो जाएगा हमारे लिए थोड़ा। इसको सेकंड ब्रैकेट इस्तेमाल करें, यहाँ चार कॉमन आ गया, बचेगा ये वाला फाइव प्लस टू के का होल स्क्वायर माइनस, यहाँ से चार कॉमन आ गया बाहर तो कितना होगा चार तिया बारह, यहाँ डिवाइड करके लिखेंगे चार तिया बारह, तीन लिखना है, प्लस उसके साथ into seven plus ten k equals to second bracket close zero. फिर क्या ये पूरा सेकेंड ब्रैकेट है, इससे साथ कितना इंटू है फोर है, तो ये फोर राइट साइड में जाएगा तो ज़ीरो के नीचे डिवाइड हो जाएगा, तो ज़ीरो बटा फोर हो जाएगा, ज़ीरो हो जाएगा, तो ये चार ख़त्म। ये सिर्फ आपको लिख लेना है जो ब्रैकेट में, ठीक है। और ये वाला कितना होगा फाइव प्लस टू के का whole square minus three into seven plus ten k equals to zero. उसके बाद इसको हमको होल स्क्वायर के फॉर्मूला में तो हम सेकंड ब्रैकेट को भी हटा दिए यहाँ पे, इसको हम ए प्लस बी के होल स्क्वायर के फॉर्मूला में तोड़ेंगे। ए प्लस बी, ए के जगह में पाँच है, बी के जगह में टू के है, इसको फॉर्मूला में तोड़े, फार्मूला ए स्क्वायर यानी ये ए के जगह में पाँच है, A square plus two A B के जगह में two k, two A B plus B square, B मतलब टू के का स्क्वायर, ये इसको तोड़ के इतना बड़ा आया। फिर माइनस थ्री से सेवन को इंटू करेंगे, तीन सत्ते इक्कीस, फिर माइनस थ्री से टेन के को इंटू करेंगे, माइनस प्लस माइनस तीन दहा तीस, उसके साथ के इक्वल्स टू ज़ीरो। इसको सिंपलीफाई कर ले, पाँच का स्क्वायर पच्चीस प्लस इन तीनों, ये तीनों इंटू होगा, दो पच्चीस दस, दस दूना बीस, बीस के, फिर प्लस दो का स्क्वायर चार के स्क्वायर, फिर माइनस इक्कीस, फिर माइनस तीस के इक्वल्स टू ज़ीरो। उसके बाद यहाँ पे हम किस तरह सिंपलीफाई करेंगे, पहले के स्क्वायर वाला टर्म को पहले लिखे जिसका पावर ज़्यादा है, तो यहाँ प्लस साइन है तो प्लस के साथ लिखेंगे फोर के स्क्वायर, ठीक है। प्लस शुरू में लिखने की ज़रूरत नहीं है शुरू में। उसके बाद के वाला टर्म लिखेंगे, यहाँ पे के है, यहाँ पे के है, ठीक है। Minus thirty k plus twenty k, minus plus से घटेगा, तीस से बीस घटाएंगे दस के होगा, तीस बड़ा इसलिए माइनस, ठीक है। उसके बाद नंबर कौन सा है, प्लस ट्वेंटी फाइव है और माइनस ट्वेंटी वन है, प्लस से माइनस इसलिए घटाव होगा, घटाएंगे, पच्चीस से इक्कीस को घटाएंगे कितना होगा, चार होगा, पच्चीस बड़ा है इसलिए plus sign equals to zero.
यहाँ पर भी आप देखिए चार है, दस है, चार है, तो ये दोनों, ये तीनों नंबर दो के पहाड़ा से कटेगा, तो दो से डिवाइड, यहाँ दो कॉमन निकाल लें तो कितना होगा, दो से चार को डिवाइड करें टू के स्क्वायर होगा, माइनस यहाँ से दो कॉमन आया कितना आएगा, दो से दस को डिवाइड करें, दो पच्चीस दस फाइव के होगा, फिर प्लस दो से चार को डिवाइड करेंगे टू होगा इक्वल्स टू ज़ीरो। ये टू इस ब्रैकेट के साथ इन टू है, राइट साइड में जब जाएगा टू ज़ीरो बटा टू हो जाएगा, यानी ज़ीरो हो जाएगा, तो ये टू ख़त्म, ये वाला रहेगा सिर्फ two k square minus five k plus two equals to zero. अब ये मिडिल टर्म के तरीका से बनेगा, ये भी एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन गया है, सिर्फ वेरिएबल एक्स के जगह के हो गया है, ठीक है। तो इसको भी हम उस तरह बनाएंगे, कैसे, टू यहाँ पे, यहाँ पे टू है, दोनों को पहले इंटू कर ले, दो दूना चार। अब चार को हमें तोड़ना इस तरह से, और ये साइन देखिए क्या है, प्लस है, चार को ऐसे तोड़ना हमें दो नंबर में, जिसको इंटू करने से चार होगा और प्लस यानी जोड़ने से ये बीच वाला नंबर होगा, कितना, फाइव होगा। तो बिल्कुल आसान है, चार और एक होगा, चार को एक से इंटू करेंगे चार होगा, चार और एक को जोड़ेंगे तो पाँच होगा, तो पाँच के जगह हमको चेंज करके लिखना है चार प्लस एक। तो अगला लाइन होगा टू के स्क्वायर माइनस पाँच की जगह क्या लिखेंगे, फोर प्लस वन, उसके बाद के है, फिर plus two equals to zero, और टू के स्क्वायर फिर जिस तरह करते हैं चार से पहले के इंटू होगा फोर के, फिर माइनस प्लस माइनस वन से के इंटू होगा वन के, तो उसको सिर्फ के लिख लें, plus two equals to zero. फिर हम कॉमन लेंगे, इन दोनों में क्या कॉमन आएगा, दो और चार में कॉमन आएगा दो, और के स्क्वायर और के में कॉमन आएगा के, तो यहाँ क्या रहा, टू कॉमन आ गया, के स्क्वायर में से के कॉमन आ गया, सिर्फ के रहेगा। यहाँ चार में से दो कॉमन आया, दो दूना चार, दो यहाँ होगा, के कॉमन आ चुका है। फिर माइनस के प्लस टू में क्या कॉमन आएगा, दोनों में के नहीं, के कॉमन नहीं आएगा, दोनों में नंबर में वन कॉमन आएगा, ठीक है। जब ऐसा कुछ कॉमन नहीं आ रहा मतलब वन कॉमन लेना है, तो यहाँ पे के उसी तरह रहेगा, माइनस है इसलिए ये साइन बदल जाएगा, प्लस से माइनस हो जाएगा, वन कॉमन ली इसलिए ये टू ही रहेगा उसी तरह से। ये ब्रैकेट ये ब्रैकेट सेम हो गया, इसको कॉमन निकालेंगे, के माइनस टू बाहर आ गया कॉमन, यहाँ पर ये बाहर आ गया कॉमन, क्या बचा टू के, यहाँ पर के माइनस टू बाहर कॉमन आया, क्या बचा minus one equals to zero. ये दोनों इंटू होकर ज़ीरो हुआ है, इसलिए आइदर ये zero, either k minus two equals to zero, यहाँ से के का वैल्यू क्या आएगा, माइनस टू को राइट साइड में करेंगे प्लस टू हो जाएगा, और या फिर ये ज़ीरो होगा, two k minus one equals to zero, यहाँ से two k equals to minus one को राइट साइड में कर दे प्लस वन हो गया। उसके बाद यहाँ से के का वैल्यू कितना आएगा, टू यहाँ इंटू है, राइट साइड में वन के नीचे डिवाइड हो जाएगा, ठीक है। तो इसलिए के का दो वैल्यू क्या क्या हुआ, एक टू और दूसरा वन बाई टू, ये हो गया आंसर। तो ये देखिए आप, थोड़ा ये बहुत बड़ा लग रहा है आपको। इसी तरह इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन भी ठीक इसी तरह से बनेगा। ये आपका रहा क्वेश्चन नंबर जो सिक्स है, ये भी इसी तरह से बनेगा। ये रहा दो का छः, लास्ट क्वेश्चन जो है यहाँ पे।
इसको भी अगर हम बनाएं तो यहाँ पे ए इक्वल्स टू कितना होगा, एक्स स्क्वायर के साथ कितना इंटू ये, ये हो गया ए थ्री के प्लस वन, ठीक है, ए का वैल्यू। बी इक्वल्स टू कितना होगा, एक्स के साथ ये इंटू ए पूरा, ये हो गया बी का value two into k plus one, plus sign है इसलिए प्लस लिखने। सी मतलब क्या होगा, ये लास्ट में कितना है प्लस के, ये हो गया सी, ठीक है। उसके बाद वही करेंगे b square minus four a c equals to zero, और बी के जगह क्या पुट करेंगे, ये वाला टू इंटू के प्लस वन का होल स्क्वायर, फिर माइनस फोर इंटू ए के जगह में पुट करेंगे थ्री के प्लस वन ब्रैकेट में इंटू सी के जगह पुट करेंगे के इक्वल्स टू ज़ीरो, और इसके बाद यहाँ पे दो का स्क्वायर चार हो जाएगा और इसका होल स्क्वायर हो जाएगा के प्लस वन का होल स्क्वायर, फिर माइनस फोर के इंटू हो जाएगा, फोर के पहले लिख लें इंटू करके, उसके बाद थ्री के प्लस वन लिख लें, इंटू बाद में करेंगे। फिर अभी इन दोनों से देखिए चार कॉमन आ रहा है बाहर, चार कॉमन निकाले बाहर में, यहाँ पे रहेगा के प्लस वन का होल स्क्वायर माइनस चार बाहर कॉमन आ गया तो यहाँ k into three k plus one equals to zero. ये चार यहाँ इंटू है, राइट साइड में जाएगा, ज़ीरो बटा चार हो जाएगा, ज़ीरो हो जाएगा, सिर्फ ये ब्रैकेट वाला रहेगा, ठीक है ना। तो यहाँ पे हम इसको डायरेक्ट लिखें के प्लस वन का whole square minus k into three k plus one equals to zero, और इसको ए प्लस बी के होल स्क्वायर के फॉर्मूला में तोड़ दे, a square plus two a b plus b square, a के जगह में के और बी के जगह में वन है, ठीक है। फिर माइनस के से थ्री के को इंटू करेंगे कितना होगा, थ्री के स्क्वायर होगा, के के इंटू होके के स्क्वायर, फिर माइनस प्लस माइनस के से वन को इंटू करेंगे के होगा इक्वल्स टू ज़ीरो। फिर इसको सिंपलीफाई कीजिए, के स्क्वायर प्लस दो से वन को इंटू करें, दो एक कम दो के टू के, फिर प्लस वन का स्क्वायर वन, फिर माइनस थ्री के स्क्वायर, फिर माइनस के इक्वल्स टू ज़ीरो। और यहाँ पे देखिए ये के स्क्वायर है, ये के स्क्वायर है, माइनस थ्री है, यहाँ प्लस वन है, ठीक है ना। तो घटाव होगा, तीन से घटाएंगे दो होगा, टू के स्क्वायर, तीन बड़ा इसलिए माइनस होगा। फिर के में देखिए यहाँ कितना होगा, प्लस टू के और यहाँ माइनस के है, प्लस है माइनस वन है, घटाव होगा, दो से एक घटाएंगे एक होगा, एक लिखना नहीं है, सिर्फ के लिखें, दो बड़ा इसलिए प्लस साइन होगा। उसके बाद नंबर में सिर्फ प्लस वन है इक्वल्स टू ज़ीरो। फिर आप चाहे तो एक माइनस कॉमन ले लेंगे तो इजी, यहाँ पे हम एक माइनस कॉमन ले लेते हैं, चूँकि शुरू में माइनस रखना यहाँ पे सही नहीं होगा हमारे लिए, माइनस से कॉमन ले लेंगे तो ये हो जाएगा टू के स्क्वायर, माइनस कॉमन लेंगे तो ये बदल जाएगा साइन, ये हो जाएगा माइनस के और ये भी बदल जाएगा sign minus one equals to zero. Minus common ले रहे हैं मतलब माइनस वन कॉमन ले रहे हैं, ठीक है ना, माइनस वन।
तो ये साइन से बदल जाता है, ठीक है। ये माइनस वन राइट साइड में जाएगा, जीरो बटा माइनस वन जीरो हो जाएगा, तो बचेगा क्या, two k square minus k minus one equals to zero. इसके बाद इसको मिडिल टर्म के तरीका से बनाएं, यहाँ टू ए वहाँ वन है, इंटू करेंगे दो एक कम दो, दो को इस तरह तोड़ेंगे दो नंबर में के, दोनों को इंटू करने से टू होगा और माइनस मतलब घटाने से यहाँ बीच वाला नंबर वन होगा, तो ये कितना होगा, टू और वन होगा। दो से एक को इंटू करेंगे दो होगा, दो से एक को घटाएंगे एक होगा। यहाँ चेंज करेंगे बीच में हम माइनस, यहाँ वन की जगह क्या लिखना है, दो घटाओ एक, टू माइनस वन, ठीक है। बाद उसके बाद के, फिर minus one equals to zero और टू के स्क्वायर माइनस दो से के को इंटू करें टू के, फिर माइनस माइनस प्लस के से वन को इंटू करेंगे के, फिर minus one equals to zero. और इन दोनों से क्या कॉमन आएगा, टू के कॉमन आएगा, टू और दोनों में के कॉमन आएगा, यहाँ पे के बचेगा, यहाँ पे टू के कॉमन आ गया वन होगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे कॉमन लेंगे कितना, इन दोनों से वन कॉमन आएगा, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे कुछ कॉमन नहीं आ रहा, वन कॉमन आएगा तो यहाँ के होगा, यहाँ पे माइनस वन होगा इक्वल्स टू जीरो, या प्लस इसलिए साइन नहीं बदलेगा। फिर देखिए दोनों में के माइनस वन आ गया सेम, इसको कॉमन ले ले, के माइनस वन इक्वल्स, तो यहाँ पे क्या रहा, ये कॉमन आ गया टू के रहेगा, यहाँ के माइनस वन कॉमन आ गया प्लस वन रहेगा इक्वल्स टू जीरो। आइदर और कर दें अब, either k minus one equals to zero, यहाँ से के का वैल्यू क्या आएगा, माइनस वन राइट साइड में गया प्लस वन, और, और यहाँ से इसके बाद इसको करें और two k plus one equals to zero, यहाँ से टू के इक्वल्स टू कितना होगा, प्लस वन राइट साइड में गया माइनस वन, और के का वैल्यू कितना आएगा, टू इंटू ए राइट साइड में जाएगा माइनस के नीचे डिवाइड हो जाएगा, तो ये हो गया दो का वैल्यू, के का एक वैल्यू वन, दूसरा value minus one by two, answer.